हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं H D F C life insurance इस कंपनी के बारे में। इस कंपनी का स्टैंडर्ड रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है। सारी अमाउंट सब रिजल्ट्स के अंदर लैक्स के अंदर बताई कि है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे। ये इस क्वार्टर का रिजल्ट है, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिल जाता है। कंपनी की इनकम की बात करें तो ग्रॉस प्रीमियम इनकम एंड अलग अलग प्रकार की net premium income, income from investment, ये सभी प्रकार की इनकम्स को मिला ले तो कंपनी का टोटल इनकम यहाँ पर से twenty one lakh forty two thousand six hundred forty million sorry lakh rupees का कंपनी का टोटल इनकम देखने को मिलता है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की इनकम के अंदर धीरे धीरे करके कंसिस्टेंसी के साथ बढ़ोतरी देखने को मिल जाती है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो कंपनी के टोटल कमीशन कॉस्ट को मिला ले, उसके बाद ऑपरेशनल एक्सपेंस एंड अलग अलग यहाँ पर प्रोविजंस होते हैं, जीएसटी होता है, ये सभी कंपनी के एक्सपेंस को मिला ले तो टोटल एक्सपेंस यहाँ पर twenty lakh eighty five thousand four hundred fifty seven lakh rupees का कंपनी का टोटल एक्सपेंस है। जिस प्रकार से कंपनी की इनकम बढ़ रही है वैसे वैसे कंपनी के एक्सपेंस भी बढ़ते हुए नजर आ जाता है। बाकी इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो टैक्स एंड एक्सपेंस आइटम काटने के बाद कंपनी के पास total net profit thirty five thousand eight hundred sixty six lakh rupees का कंपनी का प्रॉफिट देखने को मिलता है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले बढ़ता हुआ नजर आ जाता है। कंपनी की यहाँ पर से प्रॉफिट्स तो बढ़े ही है, इसी के साथ साथ कंपनी ने अपने शेयर होल्डर्स को डिविडेंड का अनाउंसमेंट किया है। एक रुपये नब्बे पैसे पर शेयर का ये कंपनी अपने शेयर होल्डर्स को डिविडेंड देती हुई नजर आ जाती है, ठीक है। बाकी यार इस कंपनी की तरफ से एक चीज़ जरूर बोलूंगा, आप लोगों को ये कंपनी ने डिविडेंड भी दिया है, रिजल्ट्स भी अच्छे निकाल के दिए है। आप लोग इस कंपनी के शेयर को होल्ड एंड कंटिन्यू करना चाहते हो कर सकते हो, कोई बहुत बड़ी दिक्कत नहीं है। एक चीज़ ज़रूर से ध्यान में रखनी है, ये एच डी एफ सी लाइफ की बात करें या किसी भी इंश्योरेंस कंपनी की बात करें तो इन कंपनियों के अंदर इंडिया के अंदर पेनिट्रेशन देखोगे तो बहुत ही कम है। अभी आने वाले समय में इस कंपनी के अंदर पेनिट्रेशन देखो, यहाँ पर जो इंश्योरेंस खरीदना स्टार्ट कर रहे हैं अभी लोग थोड़ा अवेयर हो रहे हैं, इसलिए यहाँ पर से थोड़ा टाइम लगेगा। जो आप लोगों को यहाँ पर से लॉन्ग टर्म का नजरिया आप लोगों के पास, तो यार एच डी एफ सी लाइफ को होल्ड एंड कंटिन्यू करके चल सकते हो। बाकी यार शॉर्ट टर्म के लिए इस कंपनी से दूरी रहना तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि यार शॉर्ट टर्म में इस कंपनी के अंदर ज़्यादा तेजी के एक्सपेक्टेशन मत रख के चलना, ठीक है। तो ये था हमारा ओपिनियन इस कंपनी को लेकर। तो बस आज के लिए इतना ही। गुड बाय, गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.